Asalam o alaikum, कैसे हैं आप सब। Welcome to my channel Zaika Nirala. आज की इस वीडियो में हम लोग बनाने वाले हैं Meethe dahi baray. तो चलें स्टार्ट करते हैं और साथ ही साथ मैं आप लोग को बताऊंगी कि दही बड़ों की जो फुल्कियाँ होती हैं उसे सॉफ्ट किस तरह से बनाया जा सकता है। सबसे पहले हमने लिया है डेढ़ पाव बेसन। बेसन में कोई भी लम्स वगैरह नहीं होना चाहिए, अच्छी तरह से विस्कर से हम कर लेंगे उसे मिक्स। उसके बाद मैंने इसमें शामिल करा है वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और फुल्कियों को सॉफ्ट बनाने के लिए हम इसमें शामिल करेंगे टू टेबल स्पून दही के और साथ ही साथ इसमें शामिल कर देंगे वन टीस्पून नमक। नमक आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से भी कर सकते हैं शामिल इसमें। और साथ ही साथ इसमें दो से तीन चुटकी हम मीठा सोडा शामिल कर देंगे। इन तमाम चीज़ों को पहले मिक्स कर लेंगे और उसके बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी शामिल करेंगे और बेसन को घोल लेंगे। विस्कर से इस तरह से मिक्स करते रहेंगे, एक साथ हमने ज़्यादा पानी इसमें शामिल नहीं करना है। और जब हमारा बेसन पूरा घुल जाए तो इस बात का उस वक्त भी ख्याल रखना है कि उसमें कोई लम्स वगैरह ना हो, नहीं तो फुल्कियों के बीच में एक गुठली सी बन जाएगी जब हम इसे फ्राई करेंगे। तो अच्छी तरह से विस्कर से इसको मिक्स करना है, आप लोग देख सकते हैं। अब मैं आप लोग को इसकी कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ कि हमने फुल्कियों के लिए बेसन कितना थिक रखना है। ये देखिए, ये बेसन ना ही बहुत ज़्यादा थिन है और ना ही थिक, इसकी कंसिस्टेंसी सेम ऐसी ही होनी चाहिए। अब हम बेसन को दस से पंद्रह मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। दस से पंद्रह मिनट बाद हम इसकी फुल्कियाँ बनाएंगे। अब मैंने लिया है तीन पाव दही। दही को भी अच्छी तरह से पहले फेंट लेंगे और उसके बाद इसमें शामिल करेंगे एक कप चीनी का। ये Meethe dahi baray हैं तो इस वजह से इसमें चीनी ज़्यादा जाएगी। चीनी डालने के बाद भी इसे मिक्स करेंगे और उसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे एक कप दूध। आप लोग इसमें पानी शामिल नहीं कीजिएगा, पानी की जगह दूध का इस्तेमाल कीजिएगा। मिक्स कर लेंगे और इसको भी मिक्स करके कवर करके रख देंगे ताकि चीनी अच्छे से घुल जाए। अब बेसन को पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। ऑयल भी हमारा बहुत तेज़ गर्म नहीं होना चाहिए। जब हम फुल्कियाँ फ्राई करेंगे तो उसके बाद हम उसे ऑयल में से निकालने के बाद पानी में डालेंगे। अब हम फुल्कियाँ फ्राई कर लेते हैं। ऑयल भी हमारा मीडियम टू लो फ्लेम पर हमने गरम करा था, बहुत तेज़ गरम नहीं है। तमाम फुल्कियाँ इसमें अब हम फ्राई कर लेंगे और जब हम ये वाला बैच निकालेंगे, जब हम फ्राई कर रहे हैं उसके बाद हम उसे पानी में डाल देंगे। दो से तीन मिनट के लिए डिप करके रखेंगे फुल्कियों को ताकि फुल्कियाँ सॉफ्ट हो जाए और उसके बाद उन फुल्कियों को हम स्ट्रेनर में रखेंगे। जब हम सारी फुल्कियाँ ऑयल में डाल देंगे तो हमने उसमें चमचा नहीं चलाना है, पहले से दो से तीन मिनट तक फ्राई होने देना है एक साइड से। उसके बाद हम इसकी साइड चेंज करेंगे। अब हम इसकी साइड ये चेंज कर देते हैं। एक साइड से फुल्कियाँ हो चुकी हैं। इसी तरह से हम तमाम फुल्कियाँ फ्राई कर लेंगे।
ये Meethe dahi baray आप लोग iftar के टाइम पे भी बना सकते हैं। ये बहुत ही मज़ेदार से मीठे से तैयार होते हैं और इसका मसाला भी मैं आप लोग को बनाना बता चुकी हूँ कि किस तरह से दही बड़ों का मसाला तैयार किया जाएगा। अब हम ये वाली फुल्कियाँ भी पानी में शामिल कर देंगे और दो से तीन मिनट पानी में रखने के बाद इसे स्ट्रेनर में रख देंगे और जब इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा तो फिर हम इसे स्ट्रेनर से निकाल लेंगे। अगर आप लोग चाहें तो हल्के हाथ से दबा के भी पानी निकाल सकते हैं स्ट्रेनर में, लेकिन जब हाथ से पानी निकालेंगे तो उस वक्त भी आपने थोड़ी देर के लिए स्ट्रेनर में रखना है। अब हम एक बाउल में फुल्कियाँ डालेंगे, हम दही अलग रखेंगे और फुल्कियाँ अलग। तमाम फुल्कियों में दही शामिल नहीं करेंगे। अब मैंने एक बाउल में थोड़ी सी फुल्कियाँ डाली हैं और इसके ऊपर दही शामिल करेंगे। जितना आप लोग को पसंद है, अगर ज़्यादा पसंद है तो आप लोग ज़्यादा दही भी इसमें शामिल कर सकते हैं। और ये दही बड़ों का मसाला जो मैं आप लोग को बनाना बता चुकी हूँ, इसकी रेसिपी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब हम दही बड़ों के ऊपर ये दही बड़े का मसाला डालेंगे, जिससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। और साथ ही साथ इसमें शामिल करेंगे papdi. Papdi भी मैं बनाना बता चुकी हूँ। papdi का भी रेसिपी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, अगर आप लोग चाहें तो papdi भी घर पे तैयार कर सकते हैं। हमारे ये मज़ेदार से Meethe dahi baray अब तैयार हैं। आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो उसे like and share कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। साइड में बेल का आइकॉन होगा उसको ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।